हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? मैं आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे बिल्कुल। तो आज की इस Video में मैं आपको क्लास 10th का chapter 10 जिसका नाम है circles, तो circles के बारे में कुछ बताऊंगा। वैसे तो आपको circles के बारे में पता ही होगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा बेसिक भी बता दूंगा और उसके बाद जो हमारा चैप्टर कहता है, हम NCERT बुक का solutions करते हैं, आपको पता है। तो NCERT बुक में जो मतलब chapter 10 है क्लास circles के नाम से, उसमें जो चीज़ें दी गई हैं हम उनको सोल्व करेंगे, उसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा। तो उससे पहले थोड़ा बेसिक भी बताऊंगा मैं। चलते हैं circles के बारे में। तो मैं एक बार अपना पेन चेक कर लेता हूँ, चल रहा है क्या? जी ओके है। तो देखिए circles, circles क्या होते हैं सभी को पता है, ये सर्कल है, ठीक है। तो मेरा पेन थोड़ा मतलब कंप्यूटर पे लिखते टाइम थोड़ा हिलेगा, तो उसके लिए आप माफ़ कर दीजिएगा मेरे को। ये सर्कल, और अगर आप कहो तो मैं यहाँ पर आपको circles का जो शेप है वो लेके दिखाता हूँ। दिस इज ए सर्कल, ठीक है। तो इसको आप सर्कल मान सकते हो। अब इसमें एक सेंटर होता है, क्या होता है कि सेंटर, इसको सी से डिनोट कर लो या ओ से कर लो, ठीक है। उसके बाद इसमें एक रेडियस होती है, जो सेंटर से लेकर इसकी जो सरकमफ्रेंस वाली लाइन होती है यहाँ तक, सर्कल का, सर्कल की लाइन ये होती है जो इसके चारों ओर होती है ना, इसको सर्कल की लाइन बोलते हैं। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो डिस्टेंस होती है इसको क्या बोलते हैं, रेडियस। क्या बोलते हैं, रेडियस, जिसको हम आर से डिनोट करते हैं। और इसमें एक डायमीटर होता है, डायमीटर जो दो पॉइंट्स सर्कल के किन्हीं दो पॉइंट्स को मैच मिलाता है या और कहाँ से जाता है, सेंटर से होकर निकलता है ये, ठीक है। Pass through centres and meets at two point of a circle. तो इसको क्या बोलते हैं, डायमीटर, जिसको हम कैपिटल डी से डिनोट करते हैं। कैपिटल डी से किसको डिनोट करते हैं, डायमीटर को। इसमें कॉर्ड भी होती है, इसको हम कॉर्ड बोलते हैं। कॉर्ड क्या होती है कि किन्हीं भी सर्कल के किन्हीं भी दो पॉइंट्स को मैच करती है, लेकिन जो ए, क्या बोलते हैं, सेंटर से पासिज नहीं करती। इसको मैं ए बी नाम लिख देता हूँ। लेकिन ये जो हमने मान लो ये लिया था डायमीटर, इसको भी हम कॉर्ड बोल सकते हैं क्योंकि ये दो उनको जो दो पॉइंट है उनको मिलाती है। और ए बी भी एक कॉर्ड है, लेकिन ए बी एक डायमीटर नहीं है। तो कॉर्ड क्या होती है, सर्कल के किन्हीं भी दो पॉइंट्स को जो मिलाती है, ठीक है। सर्कल के ऊपर किन्हीं भी दो पॉइंट्स को मिलाने वाली लाइन को क्या कहते हैं, लाइन सेगमेंट को कॉर्ड बोलते हैं। तो सी डी भी एक कॉर्ड है। उसके बाद सर्कल का बेसिक इतना ही है। उसके बाद हम अपने चैप्टर पे चलेंगे। चैप्टर में आपको NCERT की बुक से कराऊंगा।
NCERT की बुक का मतलब है कि अगर आपके पास बुक है तो आप अपने साथ बुक को खोल लीजिए, और अगर आपके पास बुक नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं अभी अपनी जो स्क्रीन है इसके ऊपर आपको NCERT की पीडीएफ दिखाऊंगा, उसी में से हम डिटेल से पढ़ेंगे और डिटेल से करवाऊंगा मैं उसी को, उसी को आपको समझाऊंगा। अगर मैं उसको मतलब क्वेश्चंस को यहाँ पर कॉपी पेस्ट करता हूँ तो मैं कर तो सकता हूँ, लेकिन वो वाली बात नहीं आएगी, फीलिंग नहीं आएगी, बुक वाली फीलिंग नहीं आएगी। तो हमें फीलिंग भी लेनी है कि हम बुक से पढ़ रहे हैं और उसी को अच्छे से समझ लेंगे, ठीक है। तो आप अपनी बुक से उसको मैच भी कर पाओगे और डिटेल से हम उसको पढ़ पाएंगे। तो चलते हैं अपनी बुक पर। देखिए फ्रेंड्स, ये है chapter 10 circles. तो हम circles के बारे में आज पढ़ेंगे। मैं एक बार इसका कलर चेंज कर लेता हूँ, थैंक यू। हाँ, अब कलर्स के, सॉरी कलर चेंज कर लिया, circles के बारे में पढ़ेंगे। तो आपको स्क्रीन पर तीन सर्कल शो कर रहे होंगे। ये जो तीन circles हैं, एक, दो और तीन, इन तीनों circles के बारे में कुछ मैं आपको बताऊंगा। इसमें देखिए ये सर्कल है और इसके साथ में एक जो लाइन है पी क्यू, इसके साथ में है। यहाँ पर जो पी क्यू लाइन है वो इसके अंदर से जा रही है और ए बी और ए और बी दो पॉइंट्स के ऊपर इसको कट कर रही है सर्कल को। जो लाइन पी क्यू है वो दो पॉइंट्स के ऊपर इसको कट कर रही है। यहाँ पर देखिए जो थर्ड वाला सर्कल है इसमें जो है ना पी क्यू जो लाइन है वो सर्कल को एक पॉइंट के ऊपर कट कर रही है, ठीक है। तो इन तीनों में डिफरेंस क्या है, ये तो जो सर्कल है इसमें पी क्यू इसकी नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन है। क्या है, नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन, मतलब इसको कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं कर रही। ये दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है तो इंटरसेक्टिंग लाइन तो है, लेकिन इसको क्या बोलेंगे, ए बी इसके कोड होगी ना, आपको पता है ए बी क्या होगी, कोड। अगर ये ए से बी तक होता तो इसको हम कोड बोल, बोल देते, लेकिन पी क्यू क्या है, पी और क्यू दोनों पॉइंट बाहर है तो इसको हम बोलेंगे secant. क्या बोलेंगे, P Q is a secant, P Q is a secant, ठीक है। मैं कलर इसका थोड़ा और अलग करता हूं ताकि आपको डायरेक्ट से शो करे। हाँ जी, P Q is a secant. और जो यहाँ पर देखिए अब पी क्यू, पी क्यू क्या है, एक जो ए पॉइंट के ऊपर कट कर रहा है, इसको हम tangent बोलते हैं। क्या बोलते हैं, tangent. तो इसका ये रहा tangent, ठीक है। तो ए पॉइंट के ऊपर कट कर रहा है उसको क्या बोल देंगे, tangent. तो यहां से आपको पता चल गया होगा कि जो, जो लाइन सर्कल को एक पॉइंट के ऊपर कट करती है या फिर इंटरसेक्ट करती है उसको क्या बोलते हैं, tangent. क्या बोलते हैं, tangent. तो जो ये चैप्टर है इसे में हम टेंजेंट्स के बारे में ही पढ़ेंगे, tangent से रिलेटेड ही ये चैप्टर है, मेनली टेंजेंट्स के बारे में। चलते हैं आगे। देखिए tangent of a circle to a circle, sorry tangent to a circle. अब इसके बारे में पढ़ना है तो इसकी एक डेफिनेशन दी गई है, a tangent to a circle is a line that intersect the circle at only one point. मैं थोड़ा जूम भी कर लेता हूं इसको।
ये आपको स्क्रीन पर पूरा शो कर रहा होगा, एक सेकंड जी। A tangent to a circle is a line that intersect the circle at only one point. जो सिर्फ एक पॉइंट के ऊपर, एट ओनली वन पॉइंट के ऊपर कट करे सर्कल को, वो क्या कहलाती है, tangent कहलाती है। ठीक है, तो ये बात आप याद रखिएगा। Tangent to a सर्कल क्या होती है, a tangent to a circle is a line that intersects the line, sorry the circle at only one point. कितने पॉइंट पे, ओनली वन पॉइंट पे। अब ये बात आप नोट कर लीजिएगा, there is only one tangent at a point of a of the circle. अगर कोई सर्कल दे रखा है आपको और उसके ऊपर कोई एक पॉइंट दे दिया, तो इस पॉइंट से कितनी टेंजेंट्स पासिस हो सकती हैं, सिर्फ एक ही होगी जो इसको टच करेगी। अगर मैं इसको ऐसे निकालूंगा तो ये यहाँ पर टच हो रही है, ठीक है, तो इस पॉइंट के ऊपर सिर्फ एक ही टच होगी। जैसे कि इसमें ये पॉइंट दे रखा है पी, इसके ऊपर से सिर्फ एक ही ये जा रही है, बाकी सारे जो कट करेंगे वो इसको दो या तीन, मतलब इस दो पॉइंट पे कम से कम, कम से कम इसको कट करेंगे। ठीक है, तो आपको बात नोट हो गई होगी कि अगर किसी सर्कल के ऊपर एक पॉइंट दे दिया आपको तो उससे सिर्फ वन tangent ही पास होगी, ओनली वन tangent ही पास होगी एक पॉइंट से। मेन बात यहाँ पर आती है, the tangent to a circle is a special case of secant. Secant का स्पेशल केस है। secant मैंने आपको बताई थी कि दो पॉइंट्स के ऊपर जो ऐसे कट करके जाती है उसको secant बोलते हैं। tangent उसी का एक स्पेशल केस है। When the two end points of its corresponding chord in coincide, तो ये एक स्पेशल केस है, इसके बारे में थोड़ा आगे आएगा तो हम आगे पढ़ लेंगे। आगे चलते हैं, आगे इसमें कुछ खास नहीं है। यह भी एक थ्योरम है, थ्योरम 10.1, इसको नोट कर लीजिएगा। The tangent to a any point of a circle, the tangent at any sorry the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. इसका मेन मतलब क्या है कि अगर एक सर्कल बना देता हूं मैं यहाँ पे, क्या है ये थोड़ा अच्छा नहीं बना, कोई नहीं चल जाएगा। I hope आप इसको माइंड नहीं करोगे कि सर्कल अच्छा नहीं बना था। इस टाइप से कुछ सर्कल मान लिया हमने। The tangent to at any point, तो यहाँ पर हमने एक पॉइंट मान लिया, ठीक है। अगर ये एक पॉइंट है तो यहाँ से एक tangent जाती है इस टाइप से, ये भी इसको मैच नहीं किया सॉरी, इस टाइप से लगा लीजिए, ठीक है। ये इसका एक tangent is perpendicular to the radius, किस पे, रेडियस। तो रेडियस क्या होती है, यहाँ पर एक सेंटर है उसका एक परपेंडिकुलर होगा। आपको ये ये कहा है कि इसने ये क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, 90 डिग्री का होगा, ये थ्योरम है, ठीक है। और एक चीज मैं आपको पीछे बताना भूल गया कि जहां पर ये मिलता है, मान लो ये tangent है, ये पी पॉइंट के ऊपर मिल रही है और tangent का नाम है क्यू और आर। पी पॉइंट के ऊपर मिल रही है ना, तो इस पॉइंट को पी, पी वो पॉइंट है जिसके ऊपर सर्कल और tangent दोनों मीट कर रहे हैं, मिल रहे हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। क्या बोलते हैं? Point of contact. Point of contact जहां पर दोनों मिल रहे हैं, कॉन्टैक्ट कर रहे हैं, उसको पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बोलते हैं। तो ये कह रहा है कि जो रेडियस का ओरिजिन है ये इससे यहाँ पर पी के ऊपर क्या बना रहा है, 90 डिग्री एंगल बना रहा है। ये थ्योरम कहती है। इस थ्योरम को मैं आपको प्रूव भी करवाऊंगा, लेकिन वो बाद की बातें हैं, मैं एक अलग से वीडियो डाल दूंगा जिसमें थ्योरम्स को प्रूव करवाया जाएगा। अभी इसको नोट कर लीजिएगा, इस वीडियो में हम सिर्फ एक्सरसाइज ही करेंगे। चलते हैं आगे, हम आ गए हैं अपनी exercise 10.1 पर। exercise 10.1 पहला देखिए क्वेश्चन क्या है, how many tangents can a circle have. एक, एक सर्कल में कितनी टेंजेंट्स हो सकती हैं? तो आपको सभी को पता चल गया होगा, एक tangent में सिर्फ कितनी सर्कल हो सकती हैं। एक tangent, सॉरी क्वेश्चन फिर से पढ़िए, how many tangents can a circle have. एक सर्कल में कितनी टेंजेंट्स हो सकती हैं? तो बताइए मेरे को, आप सोचिए एक बार और फिर बताइए। मैंने आपको बताया था कि एक पॉइंट से एक tangent जाएगी, लेकिन एक सर्कल के ऊपर पॉइंट कितने होते हैं? इनफाइनाइट, इनफाइनाइट पॉइंट होते हैं ना। मैंने आपको बताया था कि अगर एक सर्कल है उसके ऊपर कोई एक पॉइंट है तो उससे सिर्फ एक tangent जाएगी, ठीक है। लेकिन पॉइंट अगर यहाँ पर है तो उससे भी tangent जाएगी अलग से, अगर यहाँ पर है तो उससे भी जाएगी, यहाँ पर है तो उससे भी जाएगी tangent. तो इनफाइनाइट पॉइंट्स होते हैं एक सर्कल के ऊपर, तो इस पे कितनी जो टेंजेंट्स होंगी, इनफाइनाइट, इनफाइनाइट tangent उससे पासित हो सकती हैं, किस पे, एक सर्कल के ऊपर हो सकती हैं, ठीक है। तो I think आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। जिसको इनफाइनाइट को आप ऐसे लिखते हो ना, वो भी आप इसको नोट कर सकते हो, लेकिन इसका आंसर क्या आएगा, इनफाइनाइट। सेकंड क्वेश्चन देखिए, filling the blanks, a tangent to a circle intersect it in dash points. एक जो tangent है सर्कल के ऊपर वो कितने पॉइंट्स के ऊपर इंटरसेक्ट करती है? tangent मैंने आपको बताया था कि एक पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट करती है। एक tangent जो जा रही है वो एक सर्कल को एक ही पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट करती है, ठीक है। A tangent intersecting a circle in two points is called. अगर कोई tangent है वो अगर दो पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट कर रही है किसी सर्कल को, तो वो, उसको क्या बोलेंगे, उसको हम secant बोलते हैं। क्या बोलते हैं, secant. tangent नहीं, उसको secant बोलते हैं। A line, sorry, a line intersecting two point at two point, दो पॉइंट पे, तो उसको secant बोलते हैं, tangent नहीं बोलते। थर्ड क्वेश्चन देखिए, a circle can have dash parallel tangents at the most. अब एक सर्कल दे दिया मान लो, इसमें कितने, कितनी tangent ऐसी हो सकती हैं जो आपस में पैरेलल होंगी। अगर मान लो मैं एक tangent यहाँ पर मान लेता हूँ, ये tangent है और ये इसकी जो पैरेलल होगी वो कहाँ होगी, यहाँ तो होगी नहीं, ऐसे नहीं होगी ना, यहाँ होगी, तो ये इसकी पैरेलल है, ठीक है। और इसके पैरेलल यहाँ पर बन सकती है, नहीं बन सकती, यहाँ पर, यहाँ पर भी नहीं बन सकती, यहाँ पर भी नहीं बन सकती, इस टाइप से नहीं बन सकती। तो मतलब दो ही लाइन ऐसी होंगी जो आपस में पैरेलल होंगी। तो इसका आंसर आ जाएगा 2। कितना आ जाएगा, 2 पैरेलल टेंजेंट्स। आगे चलते हैं। The common point of a tangent to a circle and the circle, sorry, the tangent to a circle and circle is called. अच्छा, कॉमन पॉइंट पूछ रखा है। कॉमन पॉइंट जो मैंने आपको बताया था, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, क्या बोलते हैं उसको, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, जिस पर दोनों मिलते हैं ना, मतलब ये वाला पॉइंट जिस पे सर्कल पर और tangent दोनों मिलती है, उसको क्या बोलते हैं, point of contact, point of contact, याद रखिएगा। आगे देखिए सेकंड क्वेश्चन, इसको मैं आपको दूसरी जो शीट है ब्लैंक शीट उसके ऊपर सोल्व करवाऊंगा। A tangent P Q at point P, a tangent PQ at point P of a circle radius 5 centimeter meets a line through the center O at a point Q. So OQ is equal to 12, length of PQ. तो ये पूछ रखा है, इसको मैं खाली ब्लैंक शीट पे ले लेता हूँ। हम अपनी नेक्स्ट शीट पे चलते हैं। क्या दे रखा है, एक सर्कल दे रखा है, सर्कल दे रखा है और इसमें एक आपको tangent है, सर्कल है, tangent है। उसके बाद क्या है क्वेश्चन, में अपनी जो मेरे पास बुक रखी है मैं बुक से पढ़ लेता हूँ। A tangent P Q at a point P of a circle of radius 5 centimetre, अगर यहाँ पर रेडियस है कितनी, 5 सेंटीमीटर, ठीक है, radius 5 centimetre, meet a line through the centre O at a point Q, so O Q is equal to 12। यहाँ से एक ओ क्यू है क्यू और यहाँ पर है पी, यहाँ पर है पी, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि ओ क्यू कितनी दे रखी है, 12 दे रखी है, ओ पी क्यू पी कितनी होगी ये बताना है, क्या क्यू पी कितनी होगी, लेंथ ऑफ पी क्यू या क्यू पी, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि जो रेडियस है ये इसको 90 डिग्री पे कट करती है, मतलब मीट करती है, 90 डिग्री एंगल बनाती है। तो यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है कि ये हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज कौन सा होगा, ये ओरिजिन है ओ क्यू, ओ क्यू क्या होगा, एक हाइपोटेन्यूज। तो यहाँ पर थोड़ा एक सेकंड मैं इरेजर ले लेता हूँ इसको, हाँ जी अभी चलते हैं। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इज इक्वल टू किसके स्क्वायर के, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ये होता है ना। तो हाइपोटेन्यूज कितना है इसमें, 12, 12 का square is equal to base कितना है, बेस हमें निकालना है पी क्यू, पी क्यू हमें निकालना है, प्लस पी, पी पर परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कितना है 5, 5 का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको 144 माइनस में 25 is equal to P Q का स्क्वायर। यहाँ के बाद हम यहाँ चलते हैं, 144 माइनस 25, ये आपको पता हुआ कितना होता है, One forty four minus twenty five कर लीजिए, one one nine is equal to P Q. और यहाँ से स्क्वायर रूट करता हूँ तो यहाँ से इसका स्क्वायर रूट आ जाएगा। तो वो जो क्वेश्चन था हमारा, हम क्वेश्चन पे चलते हैं। ये देखिए इसमें ऑप्शन दे रखा है D one one nine under root और आगे सेंटीमीटर, क्योंकि सेंटीमीटर में इसकी यूनिट दे रखी है, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को यहाँ तक ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आगे चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। Draw a circle and two lines parallel to given line such that one is a tangent and the other a secant to the circle. तो ड्रॉ करना है एक सर्कल जिसपे दो लाइन पैरेलल हैं और जिनमें से एक tangent है और एक secant है, ठीक है। तो यहीं पे करके दिखाता हूँ आपको, ब्लैंक शीट पर एक सर्कल ड्रॉ करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है ये, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। एक सर्कल ड्रॉ करना है इस टाइप से जिसमें से एक तो tangent है, दो लाइन ड्रॉ करनी है उसके साथ, एक तो tangent, ये तो tangent हो गई हमारी tangent, हमने इसको पी क्यू मान लिया, tangent पी क्यू, और एक जो दूसरी लाइन है उसको आर एस, ये, ये क्या है, देखो ये तो tangent है क्योंकि एक पॉइंट के ऊपर मिल रही है, ठीक है, यहाँ पर एक पॉइंट होगा कोई उसके ऊपर मिल रही है, और ये दो पॉइंट पे मिल रही है आर और एस, तो इसको हम secant बोल देंगे, secant और ये tangent. तो यही पूछ रखा था क्वेश्चन में कि draw a circle two lines parallel to, वो दोनों लाइंस पैरेलल हैं, ये हमने उस हिसाब से बनाई थी, और one is tangent and the other is secant of to the circle. तो आई थिंक आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं और एक tangent है एक secant है। तो दोस्तों आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इसी का जो सेकंड पार्ट है वो भी मैं जल्द ही अभी प्रोवाइड कर दूंगा आपको, और एक वीडियो में जिसमें दोनों एक्सरसाइज हैं उनको भी इकट्ठा करके डाल दूंगा, ठीक है। दोनों वीडियोज का मतलब है कि अगली जो एक्सरसाइज होगी या फिर इसके जितने मतलब फुल चैप्टर को इकट्ठा करके मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अभी वीडियो थोड़ी लंबी बन रही है, पंद्रह सोलह मिनट की हो चुकी है लगभग, तो मैं इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप कर रहा हूँ। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।